नमस्कार स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ रंजना सिंगराटोर बुलेटिन का अगास करेंगे इस वक्त की बड़ी ख़बर के साथ चमुली ग्लैशर चूटने के बाद तपोवन में अब जील बन गई है जील में लगातार पानी का स्तर बढ़ रहा है अलक नंदा नदी का भी जलस्तर बढ़ा है एतियातन टीहरी डैम से पानी छोड़ने के निर्देश दे दिये गए हैं रविवार को चमुली में ग्लैशर टूटा था जिसके बाद तबाही की एक के बाद एक बड़ी तस्वीरे सामने आ रही है रविवार को चमुली में ग्लैशर टूटने से तबाही का मंज़र देखने को मिला 1500 से 200 लोगों के डूबने की खबर है इन सब के बीच जील में अब लगातार पानी का स्तर भी बढ़ता जा रहा है तस्मीरे भी आपको दिखा रहे हैं अलक नंदा नदी का भी जल स्तर बढ़ा है ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं पर एहत्यातन टीरी डैम्प में पानी छोड़ने के अब निर्देश दे दिये गए हैं बड़ी खबर आपको बता रहे हैं चमोली से जहां पर ग्लैशे टूटने की बज़े से जो तस्वीरे सामने आई थी उसके बाद अब तपोवन में जील बन चुकी है जिसके चलते अब पानी का जलस्तर भी लगातार बढ़ता हुआ जील में लगातार पानी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है इन सब के बीच अलग नंदा नदी का भी जलस्तर बढ़ा है हालांकि तपोवन में सुरंग से लोगों को निकालने का मिशन लगातार जा रही है उमीद की किरन लगातार नजर आ रही है एक के बाद एक लोगों को बाहर सुरक्ष धीव बाहर निकाला जा रहा है तो देवबुमे उतराकर में बीते दिन कुदरती आपत ने अपना कहर बरपाया था ग्लैशे तूट जाने के कारण चमोली में बड़ा हाथसा हुआ था जिसकी तस्मीरे भी इस वक्त आपको दिखा रहे है पानी के तेज बाहाव में काफी कुछ बहा गया बड़ी इतादाद में लोग पानी के साथ बह गया इन सब के बीच SDRF, NDRF और पुरसो प्रशासर लगातार बचाव कार्य में जुटा हुआ है आपको बता दे प्लांट से लेकर पुल और घर तक सभी को हाथसे में बेहत नुकसान हुआ है अभी तक कई लोगों के शवों को बाहर निकाला गया है वीचे को और बड़ी खबर चमोली से जहाँ पर ग्लैशियर तूटने से अब तक 10 लोगों की जान जा चुकी है 25 लोगों को सुरक्षत हलां की बाहर निकाल लिया गया तो वही 6 लोगों के गंभी रुप से जखमी होने की खबर जारी है ITBP के जवानों ने एक टनल से 16 लोगों को निकाला है टनल में अभी 30 लोगों के फसे होने की आशंका है राहत और बचावकारी लगातार जारी हैं सब के वीच DRDO की टीम भी आज मौके का मुआइना करेगी तो ये बड़ी जानकारी चमोली से आपको दे रहे हैं जहाँ पर मौत के मलबे में जिंदगी की उमीद लगातार बनी हुई है टनल के जरी है तपुमन से लोगों को बाहर सुरक्षित निकाला जा रहा हा हलांकि दस लोगों के शौब बरामत किये गए हैं लेकिन बड़ी तादावत में 25 से जादा लोगों को शुरक्षित बाहर निकाल लिया है हालंकि 6 लोगों के जखमी होने की भी खबर है आती हुई हालांकि इन सब के बीच ITBP, SDRS, NDRS, पुलिस प्रशासन लगातारकल से बचाव और रहतकारी में जुटा हुआ है हालांकि टरनल में अभी भी 30 लोगों के फसे होने की आशंका है सभी को बाहर निकालने के लिए रहत और बचावकारी अभी भी जारी है ग्लैशर टूट जाने से 10 लोगों की मौत का आकड़ा भी तक सामने आया जिनके शवो को बाहर निकाला गया है हालांकि 25 लोगों को सुरक्षित बाहर निकाला गया और 6 लोगों के गंबी रुप से जक्मी होने की खबर सामने आ रही है तो वहीं 100 से 200 लोगों के ग्लैशेर में बह जाने की भी खबर सामने आये कई लोगों के घर तूट गया और भारी तबाही का ये मंजर चमॉली से सामने आया तो ग्लैशेर तूटने के बाद अपोवन में जील बन चुकी है और इन सब के बीच पानी का इस्तर लगातार बढ़ता हुआ हालांके अहत्यातर लेकिन हमारी टीम्स वहां लगी हुई है सिश्टर एजेंसी भी लगी हुई है शायद थोड़े देर के बाद कुछ ब्रेक्ट्रू होगा